नमस्कार, मैं डॉक्टर गोपाल लोहिया। आज हम बात करने वाले हैं Arnica hair oil घर पे ही कैसे बनाया जाए। ये होम्योपैथी का बहुत ही फेमस hair oil है और प्राय सभी होम्योपैथिक कंपनियां इसे बनाती है। और आज मैं यही Arnica hair oil का फार्मूला आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। ये ऑयल में कैसे बनता है और ये पानी में कैसे बनाया जाता है, ये दोनों मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो आइए शुरू करते हैं। ये बहुत लोगों का ऐसे मानना होता है कि उनको बहुत फटाफट रिजल्ट चाहिए होते हैं होम्योपैथी या कोई भी ट्रीटमेंट में। जब भी हेयर फॉलिंग की बात आती है तो डॉक्टर साहब जल्दी करिए, या फिर वो ऊपर ऊपर कुछ नुस्खे ढूंढते रहते हैं। जैसे ये मैं hair oil बता रहा हूँ, भाई ये लगा लिया और बाल गिरने ठीक हो गए, ऐसा नहीं होता है। आपको मल्टीपल अप्रोच से ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। हेयर फॉलिंग अगर आपको रोकना है तो Arnica hair oil उसका एक पार्ट है, और भी चीज़ें आपको करनी है तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। इसके लिए मेरा हेयर फॉलिंग के ऊपर एक और वीडियो है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप उसे भी देखिए। और बाकी अप्रोचेस क्या है, hair oil के साथ में क्या यूज़ करना है, कौन सा मेडिसिन लेना है, कौन सा आपको विटामिन्स लेने हैं, क्या करना है, ये सब मैंने डिटेल में दिया हुआ है। तो शुरू करते हैं hair oil का फार्मूला। इसमें मेनली तीन चीज़ें होती है, अर्निका मोंटाना क्यू, फिर जाबोरेंडी क्यू और आंवला क्यू, जो जो आंवले से बनता है। ये तीनों चीज़ें क्यू फॉर्म में आती है। आप कोई भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे जाएंगे और उसको बोलेंगे कि ये मदर टिंचर चाहिए जिसके ऊपर क्यू लिखा होता है सामने। ये मैंने सैंपल आपको यहाँ बॉटल पे बताया हुआ है। तो ये तीनों थर्टी एम एल ईच आपको ख़रीद के लाना है और ये दो तरह से आप बना सकते हो, एक तो ऑयल बेस्ड और एक वाटर बेस्ड। कोई कोई पेशेंट्स जो है वो ऑयल पसंद नहीं करते, ऑयल रोज़ नहीं लगाते हैं वो, तो they can use it in a water form, बराबर। तो आइए देखते पहले ऑयल से कैसे बनता है। तो 10-10 एम एल दवाई तीनों में से एक 100 एम एल की बॉटल लीजिए, खाली बॉटल एकदम साफ़ की हुई, या उसको गर्म पानी से धो ले अच्छी तरह, सुखा लीजिए, उसमें पानी नहीं रहना चाहिए। फिर उसमें दस एम एल ईच, दस एम एल अर्निका, दस एम एल जाबोरंडी, दस एम एल आंवला उसमें मिक्स कर, मिक्स करके डाल दीजिए उसमें। और seventy M L pure coconut oil लेना है। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेना है, हिला लेना है। तो ये हो गया आपको ऑयल तैयार। बहुत ही इजी प्रोसेस है। इसमें एक ही बात का ध्यान रखना है आपको, ऑयल और ये जो मदर टिंचर डाले हुए पूरी तरह मिक्स नहीं होते हैं और होने भी नहीं चाहिए, क्योंकि ये एक ऑयल है और एक water base. Mother tincture alcohol form में आते हैं तो वो उसमें वाटर कंटेंट रहता है, तो वाटर और ऑयल कभी मिक्स नहीं होता है। तो आपको पूरी प्यूरिटी इसमें मिलती है। आप जब भी वाटर लगाना हो आपको इसको अच्छे से चेक कर लेना, फिर आपको सफिशिएंट क्वांटिटी ऐसे हाथ पे ही ले लेना है और ये तीनों उंगलियां उसमें डुबा के इस तरह से बालों के रूट्स में आपको लगा के छोड़ देना है इसको। रात को लगाएंगे तो और भी बेहतर है, शांति से आप सो जाएंगे तो सुबह तक उसका इफेक्ट बहुत अच्छा आ सकता है। तो ये था ऑयल बेस्ड फार्मूला। अब देखते हैं water based formula. Water based में सेम प्रोसीजर है। टेन एम एल ईच आपको मदर टिंचर तीनों लेना है, अर्निका, जाबोरेंडी, अमला, इसे सत्तर एम एल पानी में मिक्स करना है। पानी कौन सा लेंगे? पानी घर का ही लेना है, फिल्टर्ड वाटर। उसको बॉईल कर लेना है। बॉईल करने के बाद उसको ठंडा कर लेना है ताकि उसमें कोई बैक्टीरियाज वगैरह हो तो वो स्टरलाइज हो जाए, ताकि हमें वो ज़्यादा दिन तक यूज़ कर सके वो पानी। तो ये थर्टी एम एल मेडिसिन और seventy M L water mix कर लीजिए, आपका फार्मूला रेडी हो गया है यूज़ करने के लिए। इसमें से सफिशिएंट क्वांटिटी आपके रूट्स में जितना लगेगा उतना आप क्वांटिटी हाथ पे ही लेके उसी तरह आपको रूट्स में सभी जगह लगा देना है और छोड़ देना है। वाटर बेस्ड होने की वजह से आपको इसे धोने की भी ज़रूरत नहीं है। आप जब भी कभी रेगुलर हेड बाथ लेते हैं उस टाइम पे वो मेडिसिन निकल जाएगा। मेडिसिन ज़्यादा दिन तक सर में रहा तो भी इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। मैं ये फार्मूला 35 साल से यूज़ कर रहा हूँ और होम्योपैथी जब से निकली है तब से ये फार्मूला है और एक्सेलेंट रिजल्ट्स है। सिर्फ इसके साथ में जैसे मैंने बिगिनिंग में बताया, आपको और भी थोड़ी चीज़ें करनी है। आप अगर सब चीज़ें एक साथ करते हैं हंड्रेड परसेंट आपको रिज़ल्ट आना ही आना है। अभी ये ऑयल तो लगा लिया आपने, अब जब हेड बाथ लेंगे तभी अर्निका शैम्पू आता है, उसे ही यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। या किसी को वो सूट नहीं हो रहा है तो आप अपना रेगुलर शैम्पू भी यूज़ कर सकते हैं। किसी किसी को डैंड्रफ होता है तो होम्योपैथी का अर्निका एंटी डैंड्रफ शैम्पू भी आता है।
तो उसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। हफ्ते में दो बार लगाएंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स है। और कोई भी शैम्पू है आपको मिनिमम ही यूज़ करना है, हफ्ते में दो बार करेंगे तो भी it is enough. और अगर Arnica dandruff anti dandruff shampoo भी अगर आपको सूट नहीं होता है तो आप अपना रेगुलर शैम्पू जो भी आप कर रहे हैं वो यूज़ कर सकते हैं। ये था हेयर हेयर टॉनिक के बारे में आ, सभी इन्फॉर्मेशन। आपको अगर लगता है कि कुछ क्वेरी है ऑयल बनाने की विधि में आपको कुछ अगर डिफ़िकल्टी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैसेज डाल दीजिए, आपको उसका जवाब मिल जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you very.